हलो गाइस, वल्कम टू पूरी पड़ाईतोर हम स्टार्ट करने वाले हैं JS Operator जिसमें हम देखेंगे पोस्ट फिक्स वर्सस प्रिफिक्स इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट दोनों तो पोस्ट फिक्स और प्रिफिक्स जो है हमारा क्या डिफ्रेंसेस में यह देखते हैं तो आपका यह सेंटेक्स है अगर अगर आपका एक वैरियबल ए उसके आगे प्लस प्लस लगा हुआ है तो मतलब आपका पोस्ट फिक्स है अगर प्रिफिक्स प्रिफिक्स मतलब के अगर इसके पहले लगा हुआ है प्लस प्लस तो वो आपका प्रीफिक्स है इंक्रीमेंट प्रीफिक्स तो इसे पोस्ट फिक्स इंक्रीमेंट कहेंगे उसे प्रीफिक्स इंक्रीमेंट कहेंगे तो इसमें डिफरेंस क्या क्या है हम देखते हैं कि तो एक example लेते हैं, यहाँ पर हम लिखना स्टार्ट करते हैं, यह हमारा opening tag है, यह closing tag होगे हमारा, यह आप अल्रेडी पता है, इसके बाद हम लिखना स्टार्ट करते हैं, कि prefix, postfix होता है, एक variable ले ले लेते हैं, एक और variable ले ले लेते हैं, equal to 5 कर लेते हैं, बाकि एक और variable ले ले लेते हैं, B, और हम B में इससे save करा सकते हैं, A++, और जो हम document या फिर window.alert लगाएंगे, और इसमें हम B लगाएंगे, तो हमारे क्या होना चाहिए, 5 है यह, और एक B variable लिया है, B में A++, मतलब कि A++ क्या होगे आपका, A++, A++ मतलब 6 हो जाएगा, 6 इसमें save हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर हम से print करा देंगे, इसको हम save करते हैं, इसको हम save कर रहे हैं, js postfix versus prefix.html से, इसे हमने save कर दिया है, इसको हम open करते हैं, यह आपका open हो जाते हैं, open होते हैं आपका क्या आ रहा है, 5 आ रहा है, इसमें, अभी देख लेते हैं, तो 5 क्यों आ रहा है, इसमें, यह तो 6 आना चाहिए, बढ़ यह 5 आ रहा है, क्यों, अभी यह है हमारा postfix, postfix मतलब कि आपका सबसे पहले variable की value इसमें डल जाती है, यह वाले जो container S की value आपकी B में डल जाएगी, उसके बाद जाकर, उसके बाद A plus 1 होगा यह, मतलब कि यह जो A plus 1, अगर हम directly यहाँ पर window, window.a alert, यह करवाते हैं, तो अभी अगर value देखेंगे इसकी, इसको हम save कर लिते हैं, और अगर A की value देखेंगे, तो अभी 6 आने वाली है, दिखा देता हम आपको, तो 5 यह वाली value, रोक के करेंगे फिर से 6 value, तो यह जो 6 value है, यह already 6 इसमें हो चुका है, मतलब कि पोस्ट फिक्स का मतलब है कि आपका जबसे पहले variable है, उसकी value B में चले जाएगा, उसके बाद जाकर यह A plus 1 हो जाएगा, तो पोस्ट फिक्स का मतलब यह है, अगर हम prefix कर देंगे, तो prefix का मतलब यह है कि सबसे पहले यह 6 बन जाएगा पूरा, और फिर 6 बनके इसमें डल जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आजाएगा, तो इसकी B की value हमारी 6 हो जाएगा, तो इसका हम सेफ करते हैं, इसकी B करेंगे, उससे refresh करते हैं, और से OK करेंगे, दोनों की value 6 हो जाएगा, तो यह आपका postfix और prefix increment और decrement में differences हैं, तो इस तरह से चीज़े आपकी यह work करेंगी, अगर आप इस तरह से चीज़े use करना चाते हैं, एक specific values लाना चाते हैं, या फिर एक specific situations में handle करने के लिए JavaScript लिखना जाते हैं, तो इस तरह से value आप use कर सकते हैं, so I hope आपको postfix versus prefix increment और decrement सहुझ में आया होका, so thank you guys, meet me in our next video, तब तब के लिए, goodbye Your feedback is valuable for all, so please comment, like and share with your friends, thank you